हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूपी scholarship के बारे में। वीडियो इंपॉर्टेंट है, वीडियो को एंड तक देखते रहें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो तुरंत सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के साथ साथ ऑल के बटन पर क्लिक कर लें, जिससे कि सारी इन्फॉर्मेशन आपके पास सबसे पहले और फ्री में पहुंचती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, काफ़ी दिनों से स्टूडेंट की लगातार एक प्रॉब्लम स्टूडेंट को फेस हो रही है, जो कि यूपी scholarship से रिलेटेड है। जब भी आप अपना स्टेटस देखते हैं तो उसमें पाँचवें नंबर पर आसानी से आपको दिख जाता है कि rejected by district scholarship committee, और उसमें रीजन भी दिया गया होता है कि institution not verified by affiliating agency और करंट स्टेटस में rejected by district scholarship committee. तो यहाँ पर बहुत सारे स्टेट, बहुत सारे स्टूडेंट की ये प्रॉब्लम फेस स्टूडेंट को हो रही है। शुरुआत में तो ऐसा कहा जा रहा था कि अगर आप बीएड या फिर कोई प्रोफेशनल कोर्स अगर कर रहे हैं और अगर आपने डायरेक्ट एडमिशन लिया है तो आपका ये प्रॉब्लम आ रहा है, लेकिन उसके बाद जो स्टूडेंट का स्टूडेंट ने लगातार अपना स्टेटस भेजा, तो चाहे आप बीएड कर रहे हो, चाहे वो डायरेक्ट हो या इनडायरेक्ट हो, चाहे आप बीए कर रहे हो, चाहे आप एमए कर रहे हैं, चाहे बीएससी है, मतलब कोई भी यूजी पीजी का कोई भी प्रोफेशनल या गैर प्रोफेशनल कोर्स अगर कर रहे हैं तो कह सकते हैं कि पचासी परसेंट से ज़्यादा स्टूडेंट की यही प्रॉब्लम आ रही है, जो कि है कि institution not verified by affiliating agency. अब स्टूडेंट के दिमाग में एक ही बात चल रही है कि आखिर में हम क्या करें जिससे कि हमारी scholarship आ जाए। तो फ्रेंड्स, स्टूडेंट का इसमें क्या रोल है और स्टूडेंट क्या कर सकता है और ये scholarship आपकी आएगी कि नहीं आएगी। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको ये जानना है कि आखिर में ये institution not verified by affiliating agency क्यों आ रहा है। इसमें आपकी गलती है कि आपके कॉलेज की गलती है, आपने फॉर्म भरते समय कुछ गलती की कि आपके कॉलेज वालों ने वेरीफाइड करते समय कुछ गलती की, या फिर आपकी ये यूनिवर्सिटी की गलती है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ये आपकी गलती नहीं है, आपके कॉलेज की गलती नहीं है, ये आपकी यूनिवर्सिटी की गलती है। अब ये बात हम क्यों कह रहे हैं, आपके, आपको प्रूफ के साथ दिखा देते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, काफ़ी सारे स्टूडेंट जो हमसे पर्सनली जुड़े हुए हैं, हमारे ईमेल के द्वारा जुड़े हुए हैं या हम, हमारे चैनल को सब्सक्राइब किए हुए हैं। जब उन्होंने लगातार अपना स्टेटस शेयर किया तो हमने उनको बताया कि जन सुनवाई ऐप के माध्यम से या आप आरटीआई यानी राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट 2005 के तहत आसानी से अपना पूछ सकते हैं यूनिवर्सिटी से या फिर जिला समाज कल्याण अधिकारी से पूछ सकते हैं। तो काफ़ी सारे स्टूडेंट ने लगाया कि यहाँ पर एक स्टूडेंट है जिन्होंने इक्कीस जिन्होंने दो हज़ार बाईस तेईस में बी एड पार्ट वन कर रहे हैं और उन्होंने अपनी धनराशि ना मिलने की शिकायत की है। तो यहाँ पर उन आ, कह सकते हैं कि जिलाधिकारी, जिला समाज कल्याण अधिकारी ने उन, उन्हें बताया कि छात्र के शिक्षण का संस्थान का छात्रवृत्ति डाटा संबंधित विश्वविद्यालय एफिलिएटिंग एजेंसी द्वारा ऑनलाइन सत्यापित न किए जाने के कारण रिजेक्ट किया गया है। यानी स्टूडेंट का जो डाटा है वो एफिलिएटिंग एजेंसी यानी जो जिससे आप आपका कॉलेज संबद्ध है, जो भी आपका कोर्स कर रहे हैं वो कोर्स है जिस कॉलेज से जिस एजेंसी से संबंधित है, या फिर वो कॉलेज जिस एजेंसी से संबंधित है या यूनिवर्सिटी से संबंधित संबंधित है, उस यूनिवर्सिटी या, या उस एजेंसी ने आपका डाटा आगे वेरीफाइड नहीं किया है। मतलब आप अगर बी ए बी एस सी इत्यादि कर रहे हैं या फिर M A M S C या फिर बी एड इत्यादि कर रहे हैं तो आपका यूनिवर्सिटी भी आपके डाटा को वेरीफाइड करता है। वही डाटा यूनिवर्सिटी ने आपका सर्टिफाइड नहीं किया है, इसी कारण सारे स्टूडेंट में अभी तक आ रहा है कि institute not not verified by affiliating agency. तो आपकी ये गलती कतई नहीं है, आपके कॉलेज की भी गलती नहीं है, ये गलती है आपके एजेंसी की, मतलब जिससे आप पढ़ रहे हैं, आप यूनिवर्सिटी कह सकते हैं। तो आपको अब क्या करना है और कब तक ये scholarship आएगी कि नहीं आएगी, तो आप जितने भी स्टूडेंट में लिख के आ रहा है तो एक आर टी आई के द्वारा, क्योंकि आप अगर नॉर्मल एप्लीकेशन लगाएंगे तो उसका जवाब हमें नहीं लगता है कि इस समय कहीं दिया जाता है। आप जब राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट के तहत लगाएंगे या जो जन जन सुनवाई ऐप के माध्यम से यूनिवर्सिटी को पूछेंगे कि आखिर हमारा डाटा इस एजेंसी के द्वारा, एफिलिएटिंग एजेंसी के द्वारा या यूनिवर्सिटी के द्वारा वेरीफाइड क्यों नहीं किया गया है, कब करेंगे और किस कारण रिजेक्ट कर दिया गया, तो आपको एक लिखित संतोषजनक जवाब दिया जाएगा। तो जितने भी स्टूडेंट हैं अपनी अपनी एफिलिएटिंग एजेंसी को या फिर यूनिवर्सिटी को ज़रूर आर टी आई लगाइएगा, एप्लीकेशन पहुंचाइएगा, जिससे कि पता चल सके और अपने कॉलेज को भी इन्फॉर्म करिएगा कि आप अपने स्तर से यानी कॉलेज के माध्यम से भी एप्लीकेशन लगाई जाए, जिससे कि बहुत सारे स्टूडेंट कह सकते हैं कि पचासी परसेंट से ज़्यादा स्टूडेंट में जो प्रॉब्लम आ रहा है बहुत जल्दी रिजॉल्व किया जाए। अब बात कर लेते हैं कि आखिर में कितने दिनों के अंदर ये प्रॉब्लम रिजॉल्व कर दी जाएगी और स्टूडेंट का क्या होगा। तो फ्रेंड ऐसा कह सकते हैं कि लगभग 20 अप्रैल से पहले ही आपकी ये प्रॉब्लम रिजॉल्व कर दी जाएगी। और कंफर्म रहिएगा कि जितने भी स्टूडेंट ये लिख के आ रहा है, अगर कोई भी गलती नहीं हुई तो आपका आसानी से यहाँ पर करंट स्टेटस में वेरीफाइड हो जाएगा डिस्ट्रिक्ट लेवल से, और डिस्ट्रिक्ट लेवल से वेरीफाइड होते ही आपका पी एफ एम एस पर शो होने लगेगा और उसके कुछ दिन बाद, लगभग एक सप्ताह बाद आसानी से आपका अमाउंट आपके खाते में भेज दिया जाएगा। लेकिन ये तभी तो होगा जब ये एफिलिएटिंग एजेंसी और यूनिवर्सिटी के द्वारा आपका डाटा वेरीफाइड किया जाएगा। तो जितने भी स्टूडेंट हैं, जितने जल्दी संभव हो सके अपने कॉलेज के माध्यम से और अपने स्वयं के माध्यम से यूनिवर्सिटी को आरटीआई या एप्लीकेशन जरूर लगाइएगा, जिससे कि आपको एक संतोषजनक जवाब मिले। और ज़्यादा से ज़्यादा जब स्टूडेंट इस प्रकार के मुहिम में जुड़ेंगे तो हमें लगता है कि बहुत जल्द इस पर सुनवाई होगी और स्टूडेंट के हित में निर्णय लिया जाएगा। क्योंकि लगभग पचासी परसेंट से ज़्यादा स्टूडेंट ऐसे हैं, चाहे वो रेगुलर कर रहे हों, गवर्नमेंट कॉलेज के हों, चाहे प्राइवेट कॉलेज के हों, चाहे प्रोफेशनल कोर्स कर रहे हैं या नॉर्मल कोई बी ए बी एस सी इत्यादि कर रहे हों, बहुत सारे स्टूडेंट में लगातार प्रॉब्लम अभी तक बना हुआ है। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करिएगा, जिससे कि उनको भी इस बारे में पता चल सके और वो आसानी से एप्लीकेशन लगाकर अपना scholarship प्राप्त कर सकें। Thanks for watching and subscribe my channel.